आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Name two evidences in support of Lamarckism. पूछा गया है कि दो एविडेंस जो कि Lamarckism को सपोर्ट करता है। तो Lamarckism क्या है? तो लमार्क साइंटिस्ट ने एक थ्योरी दिया था जहाँ पे उन्होंने कहा था कि एक्वायर्ड कैरेक्टर्स जो होते हैं वो पास ऑन होते हैं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, यानी कि जो लाइफ टाइम एक्सपीरियंसेस होते हैं वो भी एक्वायर्ड में आते हैं और वही चीज़ पास होता है from parents to the offspring. और यही चीज़ लमार्क ने कहा था, जिसके सपोर्ट में उन्होंने दो एग्जाम्पल्स दिए थे। एक था कि elongation of the neck of giraffe, जिसमें उन्होंने कहा था कि जिराफ का जो नेक है वो क्या था, वो इतना ज़्यादा लंबा पहले एकदम से नहीं था। फिर धीरे-धीरे क्या हुआ कि जिराफ का जो नेक है वो पहले गोट जैसा था, फिर वो धीरे-धीरे क्या हुआ कि वो लार्ज प्लांट के या फिर टॉल प्लांट्स के लीफ को खाने लगा, और जैसे-जैसे वो टॉल प्लांट्स के लीफ को खाने लगा तो उसका need for the tall plant बढ़ गया, जिसके लिए उसको नेक, उसके नेक को ऊँचा करना पड़ता था। और जिराफ ने ये नेक ऊँचा कर करके वो क्या करने लगा, वो टॉल प्लांट्स को खाने लगा। और यही जो चीज़ है, यही इलोंगेशन के पाथ में थोड़ा-थोड़ा वेरिएशन डालने लगा, और यही जो छोटा नेक था गोट लाइक, वो फिर वेरिएशन से EVOLUTION में कन्वर्ट हो गया। और जैसा कि हम लोग आज देखते हैं कि जिराफ का नेक है वो वैसे ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। नेक्स्ट थ्योरी में लमार्क ने कहा था कि लिम्बलेस स्नेक्स, स्नेक्स जो होते हैं उनके लिम्स नहीं रहते हैं। ऐसा क्यों? तो माना जाता है कि बहुत साल पहले जब स्नेक पाए गए थे फर्स्ट टाइम रेप्टाइल के साथ, तब क्या हुआ था कि स्नेक के लेग्स जो थे वो पाए गए थे या फिर लिम्स जो थे वो पाए गए थे। लेकिन धीरे-धीरे क्या हुआ कि स्नेक्स का ये जो लिम्ब और, अ, लेग्स थे उनका काम नहीं आता था। क्यों नहीं आता था? क्योंकि लेग, अ, स्नेक्स जो है वो मोस्टली अपने बॉडी के ही भरोसे स्क्रॉल करके आगे जाते थे और उनके वैस-, उनके लिम्स जो है वो एकदम से वेस्ट ऑर्गन या फिर वेस्टिजियल ऑर्गन में कन्वर्ट हो गए। और ऐसे ही धीरे-धीरे वेरिएशंस हुआ और उनके लिम्स जो है वो एकदम से वैनिश हो गए। और यही जो वैनिश हुआ ये भी था कि उनको एक्वायर्ड कैरेक्टर जो कि लिम्ब और लेग्स था उसका ज़रूरत नहीं था, और उनका चेंज जो है वो जेनेटिक वे में जाके प्रोड्यूस किया लिम्बलेस स्नेक को। और ये दोनों थ्योरी जो लैमार्क का था वो उनके एविडेंस को कि एक्वायर्ड कैरेक्टर जो कि लाइफ टाइम में होता है वो पास होता है पेरेंट से ऑफस्प्रिंग तक, और यही दो चीज़ उनके थ्योरी को क्या किया और भी ज़्यादा डोमिनेट किया।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।